एवरीवन, राधे कृष्णा आप सभी को राधे राधे। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। यहाँ सबसे पहले आज मैं आप लोगों को दर्शन करा रही हूँ बेलपत्र के पेड़ के। तो सावन के महीने में बेलपत्र का बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है और यहाँ पे हर घर के सामने बेलपत्र के बड़े-बड़े पेड़ मिल जाएंगे। तो जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ पे बेलपत्र बहुत आसानी से मिल जाते हैं। और ये सुबह का समय है, तो सुबह के समय मैंने सूरज को अर्घ दिया। तो नहा के सबसे पहले हम सूरज को अर्घ देते हैं, फिर लड्डू गोपाल जी की जो सेवा करनी होती है, जैसे उनको स्नान और भोग जो देना होता है वो मेरी बेटी करती है स्कूल जाने से पहले, क्योंकि सुबह मुझे टिफ़िन खाना वगैरह बनाना होता है। तो सबके घर में यही काम होते हैं, क्योंकि सुबह का जो रूटीन होता है हर लेडीज़ का बहुत बिजी होता है। इसलिए सारे काम निपटाने के बाद मैं लड्डू गोपाल जी की सेवा और जो भगवान जी की पूजा होती है, जो मेरी दिनचर्या की जो पूजा होती है सुबह की, वो मैं सबके जाने के बाद ही करती हूँ। और यहाँ पूजा करने में मुझे एक से डेढ़ घंटा लगता है, इसलिए मैं सबके जाने के बाद ही पूजा करती हूँ। और यहाँ पे मैं दूसरी बार नहा चुकी हूँ, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है और पसीना पसीना इतना होता है कि नहाने के बाद तो और ज़्यादा गर्मी लग रही है। और यहाँ पे मैं आप लोग को बता रही हूँ आज के हमें सावन के महीने में लड्डू गोपाल जी की सेवा और भगवान जी की जो सेवा होती है वो हमें कैसे करनी होती है, रोज़ की जो पूजा पाठ के नियम है आज अपने इस वीडियो में दिखा रही हूँ। चलिए अब चलते हैं घर के मंदिर में। तो ये मंदिर उत्तर पूर्व दिशा की तरफ है और यहाँ पे पूजा करते समय मेरा जो मुख होता है वो पूर्व दिशा की तरफ होता है। और ये मेरा रेंट का घर है, तो यहाँ पे एक बहुत ही सेपरेट मंदिर दिया हुआ है, काफ़ी अच्छा मंदिर है जो एक अलग से पूर्व दिशा की तरफ है। तो यहाँ पे ईशान कोण है और ये मेरा मंदिर अलग से है घर के अंदर। तो यहाँ पे अब मैं दिखा रही हूँ कुछ मैंने फूल फल और बेलपत्र लिए, जिसमें मैंने एक जल का लोटा लिया है। तो अब हम पूजा विधि करते हैं। और ये जो सुबह की जो पूजा विधि होती है ना, जो सारे नियम होते हैं, इसलिए मैं आराम से करती हूँ ताकि इसमें मुझे बार-बार उठना ना पड़े। पूजा करते समय बार-बार नहीं उठना चाहिए। यहाँ पे एक बार ही आसन पे बैठे ना तो आसन को पवित्र करके हम बैठते हैं, इसलिए यहाँ पे सबके जाने के बाद ही मैं तसल्ली से यहाँ पे बैठ के पूजा करती हूँ रोज़। तो सबसे पहले हम अपने आसन को भी प्रणाम करते हैं, क्योंकि जो आसन होता है वो भी बहुत ही पवित्र और जागृत होता है, क्योंकि हम डेली उसमें बैठ के पूजा पाठ करते हैं तो वो भी एक जागृत एनर्जी, पॉजिटिव एनर्जी के साथ होता है। तो इधर इसलिए हम इस आसन पे जब एक बारी बैठते ना, आचमन कर लेते तो हमें बार-बार नहीं उठना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले मैंने गणेश जी भगवान जी को स्नान कराया यहाँ पे, अब मैं करा रही हूँ लक्ष्मी माता को। तो ये मेरे पास स्फटिक के श्री यंत्र है, जिन्हें मैंने दक्षिणावर्ती शंख से स्नान कराया, जिसे मैं चांदी की कटोरी में रखती हूँ। साथ में ये कमल गट्टे की माला जो 108 दाने की है, मैं कुछ इस तरीके से इनका आसन बना के इस चांदी की कटोरी में इन्हें आसन देती हूँ। तो श्री यंत्र जो स्फटिक के श्री यंत्र है, इन पे आसन मैं इसी तरीके से रखती हूँ। तो एक चौकी पे लाल कपड़ा बिछा के चांदी की कटोरी में कमल गट्टे की माला का आसन देकर हम श्री यंत्र को स्थापित करते हैं।
और यहाँ पे एक एक करके हम सभी देवी देवता को स्नान कराते हैं। तो जो भी मैं स्नान कराती हूँ डेली वो मैं आपको यहाँ दिखा रही हूँ। तो सावन में हो चाहे रोज़ की जो पूजा होती है उसमें मैं हमेशा ऐसी ही करती हूँ। ये है शालिग्राम भगवान जी। तो शालिग्राम भगवान जी को भी हम दक्षिणावर्ती शंख से स्नान कराते हैं। यहाँ पे मेरे लड्डू गोपाल जी है दोनों। तो ये मेरे पास जीरो नंबर के लड्डू गोपाल जी जो मुझे पंडित जी ने मेरे को दिया था मेरी शादी के समय। तो ये मेरे पास काफ़ी टाइम से हैं। और ये जो बड़े वाले हैं बांके बिहारी जी, वो मैं बांके बिहारी जी जब वृंदावन गई थी तब मैं वहाँ से लेके आई थी। तो ये मेरे बांके बिहारी जी हैं और छोटे वाले मेरे बाल गोपाल हैं। तो यहाँ पे मेरे पास दो लड्डू गोपाल जी हैं। और यहाँ पे मैं डेली ऐसे स्नान कराती हूँ। तो ये मेरा डेली का रूटीन होता है सभी देवी देवता को स्नान कराने का। और यहाँ पे मेरे पास शिवलिंग है नर्मदेश्वरम, और यहाँ पे मैं इनको भी स्नान करा लूँगी, फिर इनकी विधि पूर्वक हम पूजा करेंगे। और यहाँ पे जो मैं शिवलिंग रखती हूँ जिन पे, तो ये मेरे पास एक कांसे का बेला है। तो कांसे का बेला या जो भी प्लेट होती है इस तरीके की धातु एक घर में ज़रूर होनी चाहिए, शादी में मिलती है। तो यहाँ पे ये शादी की है मेरी, इसलिए मैं यहाँ पे शिवलिंग को रखती हूँ, क्योंकि देखिए खाने के लिए हम यूज़ नहीं करते, ये भगवान जी के लिए यूज़ करती हूँ मैं। इनका आसन दे रखा है। और आज है मंगलवार, तो मंगलवार के दिन मैं अपने लड्डू गोपाल जी को लाल रंग की पोशाक पहनाऊंगी। तो दोनों लड्डू गोपाल जी के लिए मैंने लाल रंग की पोशाक पहनाई है। और हर दिन के हिसाब से मैं अपने लड्डू गोपाल जी को पोशाक पहनाती हूँ। मेरे पास लड्डू गोपाल जी की पूरी पोशाकों से भरी हुई टोकरी है और इसमें मैंने कुछ अभी सावन के लिए भी लड्डू गोपाल जी की काफ़ी सारी पोशाक के लिए, जिसका वीडियो मैंने आप लोगों के साथ पहले शेयर किया हुआ है। तो यहाँ पे दोनों लड्डू गोपाल जी को मैं तैयार कर दूँगी पोशाक लाल पहना के। तो यहाँ पे ज़्यादा आभूषण नहीं पहनाती क्योंकि गर्मी का टाइम है, तो ज़्यादा इनको मैं आभूषण नहीं पहनाती, सिर्फ इनकी पोशाक और इनको मैं इनके केश लगा के इनको मुकुट पहना देती हूँ। तो ज़्यादा मैं इनको पोशाक सॉरी आभूषण नहीं पहनाती हूँ, क्योंकि गर्मी में ये सब चीज़ें हम खुद इतना नहीं पहन के रखते, तो इसलिए भगवान जी को भी हम नहीं पहनाते, क्योंकि जितना हल्का शरीर रहता है, जितने हल्के कपड़े हम पहनते हैं ना, उतना आरामदायक रहता है। इसलिए यहाँ पर मैं अपने लड्डू गोपाल जी को भी कुछ इसी तरीके से रखती हूँ। और सारा दिन यहाँ पे मेरे लड्डू गोपाल जी के मंदिर में चलता है पंखा, तो मैं यहाँ पे एक टेबल फ़ैन लगा रखा है जो सारा दिन यहाँ पे लड्डू गोपाल जी के पास रहता है। तो गर्मी में मैं इनके लिए हमेशा टेबल फ़ैन ऑन करके रखती हूँ। यहाँ पे मैंने कोई छोटा फ़ैन नहीं ले रखा लड्डू गोपाल जी के लिए। यहाँ पे मैंने एक बड़ा जो हम लोग यूज़ करते हैं ना, वही मैं लड्डू गोपाल जी को उनके सामने लगा के रखती हूँ सारा दिन। तो कल सोमवार था, तो सोमवार को मैंने ये गुलाबी पोशाक बनाई थी, तो वो वाली पोशाक को मैं रख दूँगी। और इनको मैं डेली वॉश नहीं करती, सिर्फ गंगा जल से छींटे दे के रख देती हूँ। और यहाँ पे देखिए हमने सबको स्नान करा लिया, वस्त्र पहना लिए। अब मैं यहाँ पे पूजा की तैयारी कर रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे कुछ इत्र है मेरे पास एक्स्ट्रा जो मैंने ड्रॉर में रख लेती हूँ। और ये टोकरी जब मैं पूजा करती हूँ तो अपने साथ रखती हूँ, क्योंकि इसमें सारी पूजा की सामग्री होती है, तिलक वगैरह होते हैं और पूजा के जितने भी मुझे ज़रूरत की चीज़ें चाहिए वो सारी होती हैं। तो यहाँ पे इत्र लगाया लड्डू गोपाल जी को गुलाब के फूलों का, तो गुलाब के फूलों का इत्र उनको अर्पण करके अब मैं गणेश जी की पूजा करी। तो गणेश जी की पूजा में सबसे पहले हम रोली अक्षत का टीका करते हैं तीन बारी।
तो यहाँ पे सबसे पहले हम गणेश जी का ध्यान करते हैं, गणेश जी की पूजा करते हैं। और अगर आपके पास दुर्वा है, हरी घास है तो वो ज़रूर अर्पण करिए। गणेश जी भगवान जी को उनका बहुत ही प्रिय होता है, तो इसलिए दुर्वा उनको ज़रूर अर्पण करनी चाहिए। मैं लाना भूल गई, यहाँ पे मैंने सिर्फ गेंदे के फूल, अक्षत और कलावा रूपी वस्त्र पहनाए हैं उन्हें। तो यहाँ पे अब उनको अर्पण करने के बाद उसके बाद मैं तिलक कर रही हूँ अपने लड्डू गोपाल जी को। तो यहाँ पे लड्डू गोपाल जी को हम चंदन का टीका अर्पण करते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास ये चंदन का टीका है, जो मैं इनको रेडीमेड वाला जो चंदन है वो वाला अर्पण कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने विष्णु भगवान जी को, शालिग्राम भगवान जी को अर्पण किया है। यहाँ पे देवी माँ को हम सिंदूर अर्पण करेंगे, लक्ष्मी माता को सिंदूर अर्पण करेंगे, साथ में पार्वती माता को और सीता माता को यहाँ पे हम सिंदूर अर्पण करते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास बगलामुखी माता भी है, तो बगलामुखी माँ की मैं हल्दी से टीका करती हूँ। तो यहाँ पे अब हमने दीपक को प्रज्वलित कर लिया है। और यहाँ पे देखिए सावन चल रहे, तो सावन में महादेव की हमें कैसे पूजा करनी होती है शिवलिंग की अपने घर पे। तो ये पूजा देखिए आप मंदिर में भी जाके कर सकते हैं, अगर आपके पास समय है तो आप मंदिर में भी जाके कर सकते हैं, नहीं तो आप अपने घर में जो पूजा करते हैं वो आपको डेली कैसे करनी है सावन की, वो मैं आपको दिखा रही हूँ। एक छोटा सा मैंने तांबे का कलश लिया है जिसमें मैंने शुद्ध जल और गंगा जल मिलाया और इसको दोनों हाथों से शिवलिंग के पीछे से हम डालेंगे। सबसे पहले हम जलधारी पे, अशोक सुंदरी पे अर्पण करते हैं और शिवलिंग के चारों तरफ अर्पण करते हैं, नंदी बैल पे, त्रिशूल पे और जो सांप बना हुआ है उसके ऊपर अर्पण करते हैं। और यहाँ पे मेरे पास है श्रृंगी, तो श्रृंगी से सावन के महीने में जल अर्पण करना बहुत ही अच्छा माना जाता है। और श्रृंगी से जो धार बनती है ना, शिवलिंग पे धार दे के ही जल अर्पण किया जाता है, कच्चा दूध अर्पण किया जाता है या गाय का जो दूध होता है उससे अभिषेक किया जाता है। तो इस तरीके से नमः शिवाय का जाप करते हुए हम सबसे पहले हम शिवलिंग पे जल अर्पण करते हैं, शुद्ध जल। तो उसके बाद आप दूध, कच्चा दूध, दही, शहद, पंचमेवा जो भी पंच तत्व होते हैं उनसे आप पंचामृत से आप इनका अभिषेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं शुद्ध जल से, गंगा जल से अभिषेक कर रही हूँ, क्योंकि गाय का जो कच्चा दूध था वो मैंने गैस पर गर्म होने के लिए रख दिया था, मैं भूल गई उसको रखना थोड़ा सा, तो इसलिए मेरे पास आज कच्चा दूध नहीं है। ज़्यादातर मैं कच्चे दूध से ही अभिषेक करती हूँ, तो लेकिन आज यहाँ पे हम सिर्फ शुद्ध जल से कर रहे हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पे अब हम शिवलिंग पे इत्र अर्पण करेंगे। तो जो शिवलिंग पे इत्र अर्पण किया जाता है ना, वो स्प्रे वाला लेके इस तरीके से आप चंदन का इत्र ज़रूर अर्पण करिए शिवलिंग पे। तो चंदन का इत्र अर्पण करने से सारी मनोकामना पूर्ण होती है, शिव भगवान जी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। उसके बाद हम इस पे ओम की आकृति बनाएंगे। आप चाहे तो तिलक लगा सकते हैं, नहीं तो आप ओम की आकृति बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं हमेशा शिवलिंग पे ओम की आकृति बनाती हूँ। यहाँ पे अक्षा अक्षत को लेके मैं यहाँ पे अर्पण कर रही हूँ। तो यहाँ पे एक अक्खा भी अक्षत अर्पण कर सकते हैं, ग्यारह, दो या जितने भी आप क्रम में एक सौ आठ आप अर्पण कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने अशोक सुंदरी पे बेलपत्र अर्पण किया, फिर शिवलिंग पे, फिर हमने नंदी बैल पे, त्रिशूल पे, शिव के जो सांप बना हुआ उन पे अर्पण करेंगे और पार्वती के माता का ध्यान करते हो उन पे अर्पण करेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास शिव और पार्वती माता की तस्वीर है जो मैं उनके ऊपर भी अर्पण करती हूँ। तो इस तरीके से सावन में हम डेली जो पूजा होती है बहुत सरल तरीके से कर सकते हैं अपने घर में। तो यहाँ पे तस्वीर के आगे भी मैंने शिव परिवार के आगे ये बेलपत्र अर्पण किया है। साथ में यहाँ पे हमने फूलों को अर्पण किया, वस्त्र रूपी कलावा हम अर्पण करेंगे। अक्षत मैंने यहाँ पे रखा है। तो यहाँ पे भगवान जी का ध्यान करते हुए ये सारी चीज़ें हम अर्पण करते हैं। और फूल अगर आपके पास गुलाब के हो तो गुलाब के, नहीं तो सफ़ेद फूलों से हम यहाँ पे इनको अर्पण कर सकते हैं। फल का भोग देंगे, फल को ज़रूर अर्पण करना चाहिए। फल नहीं है तो आप चीनी भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे अब मैं शिवलिंग की पूजा करने के बाद अपने laddu gopal जी को तिलक करने के बाद उनके हाथों में तुलसा जी का दल ज़रूर रखती हूँ, जिस हाथों में वो laddu gopal जी रखते हैं। तो सारा दिन इनके पास ये तुलसा जी का दल रहता है। इसी तरीके से यहाँ पे मैं शालिग्राम भगवान जी के ऊपर भी तुलसा जी का दल ज़रूर रखती हूँ। तो ये मेरी दिनचर्या होती है रोज़ की पूजा करने की। जो सुबह का समय होता है मैं इस तरीके से पूजा करती हूँ। और ये शाम के लिए मैंने बेलपत्र रख लिया शाम की पूजा के लिए। अब मैं यहाँ पे सबसे पहले गणेश चालीसा करती हूँ। तो गणेश चालीसा मैं रोज़ पढ़ती हूँ।
नेत्र अति
और यहाँ पे जो भी जल था मैंने वहाँ पे पेड़ों में डाल दिया। तो ये मेरे पास केले का पेड़ है, तुलसा जी का है। तो जब हम शिव जी भगवान जी को स्नान कराते हैं ना तो उनका जल हमें तुलसा जी के पेड़ों में नहीं डालना चाहिए, वो आपको केले के पेड़ में या किसी और पेड़ में डाल सकते हैं। तो ये मेरी आज की पूजा थी और मेरा संडे को भी फास्ट था, साथ में मेरा मंडे को भी। तो संडे को पूर्णमासी थी और मंडे को सोमवार के सावन का पहला दिन था, इसलिए मैंने दो दिन से कुछ अन्न नहीं खाया था। तो आज इस समय मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग रही है, तो पूजा करने के बाद मैंने अपना जो खाना है वो खाया है और उसके बाद मैं अपने बेटे को लेने स्कूल चली गई, क्योंकि इतनी पूजा करते करते बेटे के स्कूल का टाइम भी हो जाता है। तो चलिए अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि मेरे घर के बाहर कितने सारे बेलपत्र के पेड़ हैं जो मुझे बहुत ही आसानी से यहाँ पे सावन के महीने में मिल जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे हर घर के सामने एक बेलपत्र का पेड़ है। और जो एकदम जैसे आम के पेड़ बड़े-बड़े होते हैं ना, नीम के पेड़ होते हैं बड़े-बड़े, बिल्कुल इसी तरीके से ये बेल के पत्र हैं जो बहुत ही अच्छे लगते हैं सावन के महीने में और पूजा पाठ करने के लिए ये हमें बहुत आसानी से मिल जाते हैं। तो यहाँ पे मैं बेटे को स्कूल से लेके आ गई हूँ। अब हम जा रहे हैं घर। तो अब है बच्चे जब आ जाते तो मैं कुछ काम नहीं कर पाती, तो बेटा छोटा है इसलिए मैं कुछ कर नहीं पाती हूँ। उससे पहले मैं अपने वीडियो बनाना जो होता है मुझे वो मैं बना लेती हूँ। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना। चैनल को भी दोस्तों सपोर्ट करते रहिएगा। आप सभी के साथ मैं ऐसी पूजा पाठ की वीडियो लेके आती रहती हूँ। तो मैं मिलती हूँ आपसे जल्दी से एक और नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, राधे कृष्णा।